राजनीतिक विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध कैसे तैयार करना है, यूनिट पाँच अधिकार हम लोग यहाँ पर समझेंगे, जो कि ज़्यादातर कोई नहीं बताता कि ये तैयार असल में कैसे करना है, कि आपको सिर्फ तीन ही चीज़ों की ज़रूरत है। लोग बताते हैं ये किताबें पढ़ लो, ये नोट्स लगा लो, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप खुद से तैयारी कर रहे हो आपको सिर्फ तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर सबसे पहली चीज़ आएगी आपका सिलेबस। सिलेबस से आपको ये समझ में आएगा कि यूपीएससी पूछेगा क्या, कौन सा टॉपिक आपको तैयार करने हैं। तो यहाँ पर आप देखो rights, अधिकार, तो यहाँ पर आप देखोगे कि मीनिंग एंड थ्योरीज पूछी है, अलग अलग तरीके के rights, फिर human rights का कंसेप्ट, इस बारे में आपको बात करनी है। बट यहाँ से पढ़ के आप ये नहीं समझ पाओगे कि यूपीएससी इसमें से क्वेश्चन क्या पूछ लेगा। जैसे मीनिंग एंड थ्योरीज में तो बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन सी थ्योरी पे कौन सा क्वेश्चन यूपीएससी पूछ लेगा, सीधी तरीके से क्वेश्चन भी नहीं पूछता है। फिर अलग अलग तरीके के rights हैं, कौन कौन से तरीके के rights पे कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ऐसे human rights पे क्या पूछा जाएगा ये हमें नहीं पता। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, इसके लिए चाहिए हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो पिछले 40 से 45 वर्षों के पूछे गए प्रश्न आपको ज़रूर लगा के जाने हैं, क्योंकि 40 से 45 वर्ष इतना लंबा टाइम ये हो जाता है कि जिसमें जितने भी टॉपिक्स आएंगे, थीम आएंगे, जो भी क्वेश्चन आपके सब कवर हो जाएगा। और अगर कुछ बच भी जाता है इक्का दुक्का क्वेश्चन, तो वो आप समझ लो सभी के लिए नया क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो ये आप पहले ये तो लगाओ, इतना तो लगाओ, तब बाकी की बात करेंगे। तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी। तीसरी चीज़ जो आ जाती है वो आपको पता लगेगा किताबों से। तो अगर तो देखो आप Synopsis ही ज्वाइन करते हो तो आपको और कोई भी किताब रेफ़र करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप खुद से तैयारी कर रहे हो तो ये कुछ किताबें हैं जो हम लोगों ने रेफ़र करके बनाया है, जैसे कि पॉलिटिकल थ्योरी ऑफ rights है, देन केशव चंद्र रथ, ये यूनिट फाइव की किताबें हैं। इलेवंथ क्लास की एनसीईआरटी ज़रूर लगा लेना, इग्नू मटेरियल लगाना। अगर आप Synopsis ज्वाइन करोगे तो और इन सब की किसी की भी ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ ये मटेरियल पढ़ के जाना है। उसी में ही हम लोगों ने पैंतालीस साल के क्वेश्चंस भी कवर कर रखे हैं सारे, और ये किताबें रेफ़र करके जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स बनेंगे वो भी कवर कर रखे हैं, सिलेबस का सारा टॉपिक कवर होगा। अब मान लो आप कहते हो कि मैंने ऑलरेडी कहीं पर कोचिंग ज्वाइन कर ली है, तो जहाँ से भी आपने कोचिंग ज्वाइन की है वहाँ पर आपको सबसे पहली चीज़ ये देखनी है कि क्या आपके नोट्स में पिछले पूछे गए प्रश्न कवर हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। अगर तो आपको लगता है कि यूपीएससी के पूछे गए प्रश्न आपके नोट्स में मिल पा रहे हैं तो आप उन नोट्स को आंखें बंद करके लगाओ, फिर इधर उधर किसी भी कोचिंग में देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आपको लगता है कि ये कवर नहीं हो पा रहे हैं तो फिर आप आप उन नोट्स को तो फाड़ के फेंक दो, आपको अपने नोट्स खुद के बना लेने चाहिए, या फिर आप ऐसे नोट्स ढूंढो जहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं, तब आप Synopsis को कंसिडर कर सकते हो। तो जैसे कि सबसे पहला हम देख लेते हैं कि मीनिंग एंड थ्योरीज, अर्थ और सिद्धांत में कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, जैसे कि स्वतंत्रता की नकारात्मक सकारात्मक अवधारणाओं की तुलना करें।
इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद आपसे राइट टू प्रॉपर्टी पर, ठीक है, संपत्ति के राजनीतिक सिद्धांत में संपत्ति के अधिकार के महत्व का आकलन करना है। फिर ट्रम्प के रूप में अधिकार क्या है, rights एज ट्रम्प्स पर 2019 में क्वेश्चन पूछा था। तो 2019 में इसी यूनिट में से दो क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं, 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऐसे ही आपका मानव अधिकारों पर क्वेश्चन पूछा गया था, प्राकृतिक अधिकारों पर क्वेश्चन पूछा गया है। फिर यहाँ पर आपका दोबारा से कि कहा जाता है कि जहाँ कानून नहीं वहाँ आज़ादी नहीं, तो ये इस पे अपने विचार देने हैं। 2011 का ये प्रश्न पूछा गया है। तो आप देखोगे कि इसी तरीके के काफ़ी सारे प्रश्न आपसे पूछे जा रहे हैं, ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप के ही प्रश्न हैं। तो यहाँ पर आपका जेरेमी बेंथम पर एक प्रश्न पूछा गया है, 2009 का ये प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। उसके बाद 2004 में मिल पर पूछा गया था। तो इसी तरीके से आपसे काफ़ी सारे प्रश्न पूछे गए हैं जो आपको ये लगा के जाने हैं। मैं यहाँ से आपका स्क्रॉल कर रही हूँ सो that आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। फिर एक टॉपिक आता है बहुसंस्कृतिवाद। अब आप ये बोलोगे कि ये अचानक से कैसे टॉपिक आ गया, ये तो सिलेबस का भी पार्ट नहीं है। पर इस तरीके के टॉपिक्स जो कि सिलेबस में नहीं लिखे होते क्लियरली, वो टॉपिक्स आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में मिल जाते हैं। तो पुराने प्रश्न देख के आप इस बात का आकलन कर पाओगे कि और कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जिसमें से यूपीएससी प्रश्न तो पूछ रहा है बट किसी नोट्स में कवर नहीं हो रहे हैं और सिलेबस में भी टॉपिक में नहीं मेंशन किए गए हैं। तो इससे आपके ऐसे टॉपिक्स कवर हो जाएंगे। और आप देखोगे कि कितनी बार, तीन बार इस पे प्रश्न पूछा गया है। 2023 में बहुसांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य पर क्वेश्चन पूछा गया था, फिर उसके बाद बहुसंस्कृतिवाद पे 2017 में, 2012 में भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप देख रहे हो कि इतनी बार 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 वही प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो ऐसा भी नहीं है कुछ नया पूछ रहा है। इसी वजह से हमारे लिए पिछले वर्षों के प्रश्न लगाने बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। अब विभिन्न प्रकार के अधिकार जो कि हमारे सिलेबस में भी लिखे हैं, तो अब ये कैसे पता लगेगा कि कौन से सिलेबस में क्या पूछा गया है, यूपीएससी क्या पूछता है, तो यहाँ से पता लग जाएगा। एक प्रश्न आपका बेंथम से पूछा है और दो आपके रूसो के रिलेटेड पूछे गए हैं यहाँ से, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको ना स्ट्रक्चर भी बता दूंगी कि आपको क्या क्या स्ट्रक्चर फॉलो करना पड़ेगा अगर आपको अपने नोट्स बनाने हैं तो। मतलब कि जैसे ये है मानव अधिकार की अवधारणा है, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, कि ये टॉपिक कवर करने के लिए भी आपको क्या क्या पढ़ना है, कैसे नोट्स बनाने हैं, वो भी मैं बता दूंगी इसमें। तो 2022 में ही देख लो आपको दो प्रश्न पूछे गए हैं। एक तो आपका कल्चरल रिलेटिविज्म है, ठीक है, सांस्कृतिक सा, सापेक्षवाद पर पूछा गया था, और एक आपका मानव अधिकार पर प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ पर 2022 में दो प्रश्न यहाँ से भी आ जाते हैं। 2019 में हमने देखा था दो प्रश्न आ रहे हैं। तो ये इतना इंपॉर्टेंट यूनिट है कि जिसमें से एक ही साल में दो दो प्रश्न पूछ रहा है यूपीएससी। फिर यहाँ पर भी 2021 में भी मानव अधिकार की सार्वभौमिक अवधारणा हो सकती है क्या, तो अपना तर्क देना है। 2018 में भी मानव अधिकार की तीन पीढ़ियों के ऊपर प्रश्न पूछा गया है। 2016 में पूछा गया था मानव अधिकारों के कार्यान्वयन को राज्यों के आचरण को बदलने के मामले में के रूप में माना जाता है, तो इस पर आपको अपनी टिप्पणी देनी है। फिर एक प्रश्न 2010 का जो कि पहले भी यूपीएससी ने पूछा था, दोबारा से यहाँ पर पूछ लिया है कि मानव अधिकारों के प्रति सांस्कृतिक सापेक्षवादी दृष्टिकोण, ठीक है। अब आपने ये यहाँ से पढ़ लिया। 2022 का प्रश्न देखो आप, ठीक है, यही पूछा गया ना, ये cultural relativism, सांस्कृतिक सापेक्षवाद। तो 2022 में जो प्रश्न पूछा है वो तो कोई नया प्रश्न नहीं था। आप कोई बोले कि भाई पता नहीं क्या पूछ लिया यूपीएससी ने, हमको तो ये टॉपिक आता ही नहीं था, तो फिर आपकी गलती है, आप पहले के प्रश्न करके नहीं गए हो, लगा के नहीं गए हो। तो इसलिए ये 2010 का यही क्वेश्चन आया हुआ है। अब आप देखो 2008 में भी वही मानवाधिकार के ऊपर प्रश्न पूछे गए हैं, 2002 में भी वहीं पर ही प्रश्न पूछे गए हैं। तो आपके यही ले दे के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। 1997 का सबसे पुराना प्रश्न इसमें से पूछा गया था। अब आपको ये लगाना है कि इस टॉपिक, इन सारे टॉपिक्स को कवर करने के लिए आपको अंदर कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, कौन कौन से टॉपिक्स के अंडर आपको अपने नोट्स बनाने हैं। तो यहाँ पर अधिकार क्या है, उसकी बैकग्राउंड क्या है, अवधारणा उसकी आप बताओगे कि एक अवधारणा में दो तरीके से आप बात करोगे, एक तो अधिकारों की प्रकृति क्या है, दूसरा अधिकारों के रूप। अब यहाँ पर है अधिकारों के सिद्धांत, तो इसमें आप पढ़ोगे कि प्राकृतिक अधिकारों के का सिद्धांत के बारे में। सबसे पहले तो इसका परिचय दोगे, फिर बताओगे प्राकृतिक अधिकारों और मानव अधिकारों के बीच संबंध क्या है, फिर नकारात्मक सकारात्मक स्वतंत्रता समीक्षा करके समाप्ति। तो ये दोनों तो आपने देख ही लिया था कि यूपीएससी ने पहले भी प्रश्न इसमें से इन्हीं दोनों टॉपिक्स में से पूछा गया है, तो वही टॉपिक हम इसी वजह से तैयार करें। फिर कानूनी अधिकारों का सिद्धांत क्या है, संपत्ति का अधिकार, ये इस पर भी यूपीएससी ने प्रश्न पूछा है, तो ये आपको कवर करना बहुत ज़रूरी है। फिर अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत के बारे में बात करोगे आप, जिसमें आप बताओगे उसके बाद आप अधिकारों का सामाजिक कल्याण सिद्धांत, ठीक है, सोशल वेलफेयर थ्योरी बताओगे। अधिकारों का मार्क्सवादी सिद्धांत, अब मार्क्सवादी जो ये इस तरीके के टॉपिक्स है ना, तो हर टॉपिक में एक मार्क्सवादी सिद्धांत के बारे में तो पूछा ही जाता है, तो ये आप पहले से ही प्रिपेयर करके जाओ अपना कि इस तरीके का टॉपिक ज़रूर आएगा, कार्ल मार्क्स ज़रूर आएगा इसमें। फिर विचारकों के दृष्टिकोण है, जिसमें आप लॉक के अधिकारों का सिद्धांत बताओगे, फिर लास्की, बार्कर, रूसो, जिन पर सभी पर यूपीएससी ने पहले भी प्रश्न पूछे हैं, तो आप पहले से प्रिपेयर होके जाओगे। तो जितने भी टॉपिक्स पर प्रश्न पूछे गए हैं लॉक के ऊपर, लास्की, बार्कर, रूसो पे, वो सारे इसी के अंडर कवर कर लोगे आप, ठीक है। अब अलग अलग प्रकार के आपको अधिकारों के बारे में बात करनी है। एक नेचुरल rights है, फिर आपका निष्कर्ष मॉरल अधिकार के भी, जिसमें बेंथम की सज़ा का थ्योरी ऑफ पनिशमेंट, ठीक है, ये सिद्धांत के बारे में बात करोगे। विधि सम्मत, देन लीगल rights के बारे में, जिसमें आपका नागरिक अधिकार आ जाते हैं, फिर आपके राजनीतिक आ जाते हैं अधिकार। नागरिक राज्य के बारे में बात करोगे और सरकार के सभी रूप सभी देशों के अनुरूप नहीं है, ठीक है, ये टॉपिक पर आपको लिखना है। क्यों? क्योंकि इस पर यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा गया है। फिर इकोनॉमिक rights यानी लाभकारी। उसके बाद आता है आपका कॉन्ट्रैक्चुअल rights यानी कि संविदात्मक अधिकार, इस पर आप ज़रूर लिखोगे। इस पर यूपीएससी ने ऐसे कोई प्रश्न नहीं पूछा है पहले, बट आप अपनी तरफ से प्रिपेयर करके जाओगे। इस तरीके के टॉपिक्स मिलते हैं अगर आप अच्छी किताबें रेफ़र कर लेते हो, जो किताबें मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताई हैं, तो आपको ये समझ में आ जाता है कि ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिस पे यूपीएससी ने अभी तक प्रश्न तो नहीं पूछा है, बट पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप भारत और विश्व के संदर्भ में इसकी समकालीन प्रासंगिकता बताओगे। ट्रम्प के रूप में अधिकार, ये टॉपिक आपके लिए प्रिपेयर करके जाना बहुत ज़रूरी हो, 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 हो जाता है, क्योंकि ये इस पे से प्रश्न भी पूछा गया है। और आजकल यूपीएससी में ना एक ट्रेंड आ गया है कि इस तरीके के प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं, इस तरीके के टॉपिक ज़्यादा कवर किए जाते हैं, जिसमें समकालीन प्रासंगिकता के टॉपिक्स, जिसमें आपको भारत के और विश्व के संदर्भ में कुछ लिखने का बोल दिया जाएगा। तो इस वजह से आपके लिए पहले से ही प्रिपेयर करके जाओ, ठीक है, तो दिक्कत नहीं आएगी। बहुसंस्कृतिवाद है तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसमें आप उसका परिचय दोगे, अधिकारों पर बहुसांस्कृतिकवाद परिप्रेक्ष्य बताओगे, फिर उसके बाद बहुसांस्कृतिकवाद पर भीखू पारेख के विचार बताओगे। भीखू पारेख के व्यूज़ पर ऑलरेडी इस पर दोनों पर ही प्रश्न यूपीएससी पूछ चुका है, इसी वजह से यहाँ पर पढ़ना ज़रूरी है। अच्छे से डिटेल में लिखना, जिस पर ऑलरेडी यूपीएससी ने प्रश्न पूछे हैं ना, उस पर अच्छे से डिटेल में ज़रूर लिखना, क्योंकि आपको नहीं पता कि दस नंबर का क्वेश्चन पूछेगा या पंद्रह नंबर का प्रश्न पूछ लेगा, तो हमें नहीं पता। फिर समीक्षा करके समाप्ति करनी है। ओवरऑल आपका टॉपिक यहाँ पर ख़त्म होता है ये, ठीक है। उसके बाद आ जाता है कंसेप्ट ऑफ human rights, मानव अधिकारों की अवधारणा, जिसमें आप परिचय दोगे। मानव अधिकारों की तीन पीढ़ियां हैं जिस पर यूपीएससी ने भी प्रश्न पूछा है और हमें यहाँ पर कवर कर लेना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला टॉपिक और ये टॉपिक, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक अवधारणा, ये नहीं छोड़ने हैं टॉपिक। फिर उसके बाद मानव मानव अधिकारों का कार्यान्वयन बताओगे आप, इंप्लीमेंट कैसे करना होता है उसको, ठीक है। फिर सांस्कृतिक सापेक्षवादी दृष्टिकोण आप बताओगे, ठीक है, कल्चरल रिलेटिविस्ट अप्रोच, ये भी ज़रूर कर जाना, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। इसमें भी दो बार यूपीएससी ने प्रश्न पूछे हैं, तीसरी बार पूछ लेगा, कोई बड़ी बात नहीं है। ये नहीं होना चाहिए ना, देखो प्रश्न लगाने इस वजह से ज़रूरी हो जाते हैं, ये नहीं होना चाहिए कि ऑलरेडी पूछा हुआ है फिर पूछ लिया और हमें आता भी नहीं था, वो सबसे बेकार बात हो जाती है, ठीक है ना। नया प्रश्न पूछ लिया वो नहीं आता था, वो चल जाता है, क्योंकि वो सभी एक ही स्तर पर रहेंगे उसमें, बट इसमें सब लोग एक स्तर पर नहीं है। अगर आप पहले यूपीएससी एक प्रश्न पूछ चुका है, सब लोग वो प्रश्न लगा के जा रहे हैं, आपको नहीं आएगा, फिर सब एक स्तर पर नहीं है, फिर आप पीछे हो, ठीक है ना। प्रतिरोध और मानव अधिकारों का अधिकार, ये आपको बताना है, right of resistance and human rights. फिर अगेन आपको वही बात करनी है, भारत और विश्व के संदर्भ में समकालीन प्रासंगिकता के बारे में आप लिखोगे, जिसमें आप बताओगे व्यक्तियों, समाज, राज्य के बीच संबंध पर अपनी कुछ दृष्टिकोण बताओगे, और फिर क्या मानव अधिकार सार्वभौमिक हो सकते हैं और होना चाहिए, किसका ब्रह्मांड, ठीक है। तो ये एक टॉपिक है जिस पर यूपीएससी ने प्रश्न पूछा हुआ है। अब ये टॉपिक आप कह सकते थे कि यूनिवर्सल राइट जहाँ पर हमने पढ़ा हुआ है वहीं पर ही आ सकता है, बट नहीं, ये आप समकालीन प्रासंगिकता में ही कवर करोगे, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न आएंगे ही आएंगे, ज़रूर आएंगे। यूपीएससी का इंक्लिनेशन वही है कि आप एनालिटिकल स्किल्स आपके चेक हो, ठीक है ना। अब सार्वभौमिकतावादियों और सांस्कृतिक सापेक्षवादियों का संदर्भ दीजिए, तो ये आपको बात करनी पड़ेगी यूनिवर्सलिस्ट और cultural relativis. काफ़ी अच्छा टॉपिक है, यूपीएससी ने प्रश्न भी पूछे हुए हैं इस पर। क्रिटिसाइज़ करके उसको आपको समीक्षा करो, समाप्ति कर दो, ठीक है। ये अब आपका एंड में मैंने आपको किताबें बताई दी थी, ये आप रेफ़र कर सकते हो। और कोई भी अगर आपका प्रश्न हो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ लेना। ये सारे टॉपिक्स हैं, ये सिलेबस आप यहाँ से देख सकते हो, इंडेक्स पूरा बनाया हुआ है, ये सारे टॉपिक्स हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की फ्री बुकलेट डाउनलोड करनी है वेबसाइट से, यहाँ पर आप वेबसाइट पे जाना, फ्री रिसोर्सेज में जाना, topic wise previous year questions में जाके आपको मिल जाएंगे। कोर्सेज में जाओगे, ऑप्शनल के कोर्सेज में PSIR optional का कोर्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये लेक्चर और गाइडेंस जो है, जितने भी आपको टॉपिक्स पढ़ाए जाएंगे PSIR course का ही पार्ट है। तो इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के लिए अवेलेबल है। कोई और प्रश्न हो तो अपना कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ लेना।